हेलो आवरीवान और वेल्कम बाग तो आवर यूट्यूब चैनल सभी फोरेंचिक्स जैसे कि आप सभी को पता है कि बहुत ताइम से अप्रॉक्स 20 डेस से ज्यादा ताइम से वीडियोज नहीं आ रहे थे काफी सारी वीजन थे में पासाहिए मिल पर हुप सारी शाइम तो उसी वजया से वीडियोज नहीं आ रहे थैंगे तो इस और यहां पर एक चीज और है कि इस से पहले साइबर को इसी काBob कर दॉच्ऊ हो पाई है तो इससे विजए से आज हम डिसकास करेंगे जो आपका नेट का एक्जाम रहता है उस से रेटेड कुछ आपके important points रहते हैं जैसे कि आपके fusion होता है fontanil and sutures का उसके बारे में हम यहाँ पर discuss करें कब इनकी closing होती है तो वो सारी चीज़ें जो रहती हैं आपके एक्जाम में directly questions बनते हैं तो पूरी list है इसको आज के वीडियो में हम discuss करने बाले हैं बाकि cyber को भी जल्दी हम start कर देगी जब presentation ready हो चाहेगी तब जादा बेटनी आपको करना पड़ेगा लेकिन उसके तो आपके time चाहिए अभी start कर लेते हैं और यहाँ बर सबसे पहल तो कापी सारी चीज़ें हैं जो कि आपने anthropology पर पढ़ा होगा बढ़ा नहीं पढ़ता है आपको तो अभी बस नाम से आप समझ देगे कि यह जो नाम रहता है यह किस एयर में इसका fusion या closing होती है बाकि यह कहां कहां पर available होता है तो उसका मैं separate video upload कर दूंगे तो वहां से बॉल नहीं है कि आपका जोग वाला प बोण सुड माशंग तो कि आपके विवेन अवह के अस्तिर से तो अन। संगने होते हैं वह आपको दूंब्धे के दोसें आता चै़ आपकी जानी ठेल से आपका उसका होता है जौन से हम चीछेंट यह पका ची वाली बहंती आधी न portion of occipital bone जो occipital bone होती है आपके स्कल में तो उसका जो condylar portion होता है उसका squamous के साथ में जो fusion होता है वो third year तक हो जाता है याने की birth के तीसरे साल तक approximately वो हो जाता है उसके लावा next अधर हम बात करें condylar portion of occipital bone with basi occipit basi occipit का जो structure रहता है उसका fusion आपके occipital bone के condylar portion के साथ रहता है वो आपका fifth year तक complete हो जाता है next आपका lateral fontanel की बात करें तो इसमें जो fusion होता है वो second month तक ही complete हो जाता है posterior fontanel जो रहता है वो आपका second month या फिर at birth ही आपका fusion का complete देखने को कई बार मिलता है बट usually second month या birth ये दून चीज़ें भी आपकी रह सकती है मीटोपिक सूचर की बात करें ये काफी important question बन जाता है काफी बार यहां से question आया है कि मीटोपिक सूचर क्या होता है कहां पर available होता है इसका fusion किस year में होता है तो इस तरह से fusion रहता है वो 18 to 21 years में complete होता है अब basically हो सकता है कि आपको इस सारे नाम नहीं पता हो लेकिन usually आपको पता होने चाहिए क्योंकि ये सारा का सारा आप anthropology में पढ़ते हैं और anthropology में ये सब कुछ आपको पढ़ाया जाता है बट फिर भी अगर नहीं पता है तो आप लोग एक काम कर सकते हैं डिरेक्ली Google पर search करेगा structure of skull तो इसकल के structure में आपको ये सारे नाम देखने को मिल जाएंगे जो इसको देखेगा तो वहां से आपको सब को समझ में आ जाएगा बाकि यहां पर इसका separate video भी में जल्दी ही अपरोड कर दूँए तो वहां से आपको वह चीज़ों भी क्लियर हो जाएंगी अब यागे यह इसका outer portion हो गया यह इसका inner portion हो गया तो यहां पर जो बात हो रही है जो आपके कोरोनल से जाइटल और लेमडाइडल सूचर होते हैं इसमें जो fusion होता है इसका inner portion की बात करें inner portion यानि कि अंदर साइट से fusion जो start होता है वो 25 एर सक complete होता है और यहीं पर अगर हम बात करें इसके जो outer side होता है vault का यानि कि जो आपका skull का vault है उसके outer side की बात करें तो उसमें जो sagittal suture का posterior one third portion है वो 30 to 40 years ता complete हो जाता है anterior one third of sagittal and lower one third of coronal suture यह 40 to 50 years ता complete होता है middle one third of sagittal and upper one third of one second half of coronal तो यह आपका 50 to 60 years तक यानि कि middle one third sagittal और upper half of coronal तो जो आपका lower half coronal हो गया वो 40 to 50 years में हो गया पर half coronal हो गया यह आपका 50 to 60 years हो गया उसके अलावा यहीं पर आपका same sagittal में भी रहेगा और आपका middle और anterior sagittal suture में रहेगा आगे बात करें lambdoidal suture की तो lambdoidal suture में जो lambda वाला portion जहां पर बनता है जैसे कि आपका यह skull रहता है अगर back side की बात करें तो यह आपका sagittal suture सेंटर से गया और यह आपका lambdoidal suture जाता है तो यहाँ पर यह वाला जो portion रहता है इसको हम lambda भोलते हैं इसकी जो closing रहती है वो 45 years तक हो जाती है और उसके अलावा जो squamous part होता है temporal का वो fuse करता है जो neighbor के उसके जो भी bones रहते हैं जो sutures रहते हैं उनसे तो यह आपका 60 years ता complete हो जाता है तो यह सारे ही जो fusion में बता रही हूँ यह बहुत important इनको बहुत अच्छे से याद कर लिजाएगा और basically इसका source में आपको बता देती जो नागेश कुमार राओ बुक है उस बुक से मैंने इसको लिया हुआ है तो वहां से भी आप उसको refer कर सकते हैं अभी आगे चलते हैं और next यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर कुछ और भी बिसिकली suture नहीं है यहाँ पर जो bones के joint होते हैं उनको हम discuss करेंगे तो जो आपक आटरेशन होता है या फिर जो loss of teeth होता है वो आपका 50 years के बाद में start होता है जो आपके sternum जो रहता है body और जो sternum की जो body रहता है उसमें जो union of zephoid process यानि कि जो आपका sternum होता है sternum की body का zephoid process यानि कि sternum है आपका इस तरह से कुछ रहता है यह इसकी body हो गई यह इसका manubrium व यानि कि यह वाला portion इसका joint होगा zephoid process से होगा यानि कि यह वाला portion properly joint हो जाएगा कब हो जाएगा after 40 years इसके बाद में next है आपका lipping of lumbar vertebrae or bones of the joints of the extremities तो lipping क्या है lipping का मतलब होता है कि जो आपकी bones होती है उसकी चारो तरफ जो joint रहता है उसकी surrounding में कुछ additional overgrowth होने लगती है bone की तो उसको हम बोलते हैं lipping अब यह जो आपकी lumbar vertebrae होती है उसमें जो lipping होती है जहाँ पर आपकी joints available होते हैं वो आपकी approximately 45 years के बाद में यह चीज आपकी new होती है उसका fusion जो उसकी body रहता है उसके साथ में कब तक हो जाएगा 40 to 60 years तक और यहाँ पर next है आपका rarefaction of bone यानि कि जो senile osteoporosis रहती है यह आपका 60 years के बाद रहता है osteoporosis जो रहता है एक तरह का आपका disease होते हैं जहाँ पर क्या होता है जो आपकी bones होती है bones में से calcium जो होता है उसका degradation होने लगता है तिसकी वजह से जो आपकी bones होती है वो spongy हो जाती है इस चीज को हम बोलते ह है osteoporosis और इसी तरह से एक रहता है आपका senile osteoporosis जिसको हम rarefaction of bone बोलते हैं यह आपका after 60 years देखने को मिलता है अभी आगे चलते हैं अब यहाँ पर कुछ आपके इसके important fact है important fact क्या है जो skull के आपके suture होते हैं उसका जो closure होता है अगर हम male और female में compare करें तो तो females का जो skull में sutures available होते हैं वो देर से बंद होते हैं उनका closure देर से होता है in comparison to males याने कि males के जो suture होते हैं वो comparatively पहले बंद हो जाते हैं और females के जो suture होते हैं अगर हम compare करें male से तो वो थोड़ा सा देर से बंद होते हैं हलांकि जो आपकी sutures का closer रहता है वो तना reliable नहीं होता है age का estimation करने के लिए क्योंकि उसमें जो आपका variation होता है वो काफी ज़्यादा variation देखने को मिलता है इस वज़ा से उतना ज़्यादा exact नहीं होता है क्योंकि यहां पर हमको एक range देखने को मिलेए कि इस वजह से उतना ज़्यदा इस पर हम डिपेंड नहीं कर सकते हैं कि आप सिरफ और सिरफ एज जो है एज अगर आपको find out करनी है तो suture की help से आप कर पाऊगे तो उतना ज़्यादा exact यह नहीं होता है उसके अलावा अगर आपको age estimate करना है sagital suture से तो यह सबसे ज़्यादा reliable होता है इसके बाद में आपका आता है lambdoidal और फिर आता है आपका coronal suture अब यह sequence याद करना बहुत important है कि आप से directly पूछ देंगे कि अगर आपको age का estimation करना है तो सबसे ज़्यादा reliable आपके skull में कौन सा sut suture होता है या फिर आपको sequence बताना है कि किस sequence में आपके suture जो रहते हैं वो age का estimation करने में reliable होते हैं तो सबसे ज़्यादा reliable है आपका sagital suture फिर आजाएगा आपका lambdoidal suture और उसके बाद में last में आजाएगा आपका coronal suture major suture होते हैं आपके यही तीन होते है तो इसको आपको अच्छे सियाद रखना है सबसे पहले sagital suture कहां पर होता है यह आपका skull है यह आपका coronal suture यह आपका frontal और जो frontal side रहता है वो है यह है आपका sagital suture और यह कुछ इस तरह से lambda के shape में बनता है इसको हम बोलते हैं lamdoidal suture जो कि आपकी occipit bone के पास में available होता है इतना हो गया जो front वाली bone होती है इसको हम बोलते हैं frontal bone side वाली आपकी दोनों होती है temporal bone पीछे वाली होती है आपकी occipital bone तेक है अब यहाँ पर यही जो आपके सूचर है सबसे पहले आपका sedital suture center वाला उसके बाद में आपका last वाला lamboidal suture और फिर आजाएगा आपका age estimation के लिए last में coronal suture तो यह 3 suture यह sequence इसका अच्छे से याद रख लीजेगा उसके अलाबा यहाँ पर जो sacrum रहता है वो basically 5 अलग-अलग bones रहती है उनका यहाँ पर जो आपकी से यूनियन से बनती है आपकी साक्रम बोन तो इसमें जो आपकी साक्रम जो रहती है वो single bone कब बनती है यानि कि 5 जो bones है उनका fusion किस year तक हो जाता है तो पांचो का यानि कि पांचो की fusion से साक्रम एक single bone बनती है 21 to 25 years के बीच में तो यह इसकी एक range रहती है और बाकी यहाँ पर जो आपका S1 यानि कि sacral bone 1 and sacral bone 2 इन दोनों के बीच में कुछ आपका gap रह जाता है और यह जो gap रहता है 32 years तक रहता है कई बार और यह क्यों रहता है due to lapsed union क्योंकि proper यहाँ पर union नहीं हो पाया है इस वजह से रह जाता है तो यह चीज भी है बट यह उतना important नहीं है यह चीज आप या आपको समझ में आ गया होगा basically यहां से काफी सारे questions directly आपके exam में देखने को मिलते हैं इसी विजह से मैंने यह topic को choose किया था उमीड करते हूं सब कुछ clear हो गया होगा फिर भी कोई doubt रह जाता है तो आप comment section में लिख सकते है उसका reply आपको definitely मिल जाएगा और जैसे कि मैंने आ आ रहे थे काफी time से नहीं videos upload हुए थे उसका कुछ reason था basically उसके दो reason थे मैं आपको बता देती हूं पहला reason था कि हमारे घर पर ग्रह प्रवेश था तो उसमें approximately 15 days हमारे use हो गय थी वहाँ पर बिलकुल भी time नहीं मिल पाया था उसके बाद में घर में जो समान गया था उसके लिए भी मुझे time नहीं मिल पाया था यह तो यह सारी काफी सारी चीजी थी जो कि एक साथ में आ गई थी इस वजय से मैं आपको time नहीं दे पाई 20 days तक बड़ अब ऐसा नहीं होगा मैं पूरी कोशेश कर दूँगी कि सारी चीजी आपकी साथ में manage होती ही चले और जैसे कि आपका cyber वाला हम continue कर रहे थी तो उसको भी में वापस से जल्दी ही start कर दूँगी और बाकि net का exam आने वाला है तो उसके लिए मैंने कुछ decide किया है वो भी आपको जल्दी ही update हो जाएगा अब यहां पर इस वीडियो को करते हैं और कोई doubt हो जाते है तो comment section में लिख सकते हैं आपके सारे questions का reply भी नहीं कर पाई आपको pdf भी provide नहीं कर पाई हो तो वो सारा का सब्सक्राइब करके आपको available हो जाएगा और इसके लिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो like ज़रूर से कर दीजेगा अपने friends के साथ में share कर दीजेगा ताकि उन तक भी quality content पहु